हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आपका स्वागत है। दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करेंगे बीपीएससी की। बीपीएससी के द्वारा अब टीचर की भी जो भर्ती होगी वो बीपीएससी के थ्रू ही होगी। तो इस बार आपको 2022 में यहाँ पे कहा जा रहा है कि पैंतालीस हज़ार आठ सौ बावन पदों पर बहाली ली जाएगी बीपीएससी के थ्रू। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो न्यूज़ अपडेट किया जा रहा है जी न्यूज़ द्वारा, आप यहाँ पर देख सकते हैं सरकारी नौकरी बीपीएससी में आने वाली है बम्पर भर्ती, पैंतालीस हज़ार आठ सौ बावन पदों पर होगी बहाली। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं 15 दिसंबर 2021 10 बजे ये अपडेट किया गया है। तो यहाँ पे हम लोग पूरा डिटेल्स क्या है इसके बारे में हम लोग देख सकते हैं। लोक सेवा आयोग यहाँ पे आप देख सकते हैं Bihar public service commission recruitment 2022। <clears throat> शिक्षा विभाग के मुताबिक अगले हफ्ते अगले सात दिनों में सात दिनों के अंदर बीपीएससी को रिक्तियों की सूची भेज दी जाएगी, जिसके बाद बीपीएससी जनवरी के पहले या दूसरे हफ्ते में विज्ञापन लेकर बहाली की प्रक्रिया शुरू कर सकता है। यानी कि कहा जा रहा है कि जनवरी के पहले या दूसरे हफ्ते में विज्ञापन आपको जारी किया जा सकता है या थोड़ा टाइम और भी बढ़ भी सकता है। लेकिन यहाँ पे <clears throat> आप आगे, आगे देखें, पटना यहाँ दिया गया है कि बिहार के सरकारी स्कूलों में Pradhan shikshak और प्राध्यापक यहाँ पे pradhanadhyapak की नियुक्ति की प्रक्रिया जनवरी में शुरू होगी और <clears throat> Pradhan shikshak और pradhanadhyapak के पैंतालीस हज़ार आठ सौ बावन पदों पर बहाली बिहार लोक सेवा आयोग यानी बीपीएससी के जरिए होगी। और इसके लिए विभाग ने जिलावार रिक्तियों की लिस्ट जिला से मंगा ली है, यानी कि जिला से मंगा लिया गया है लिस्ट कि कितने पद खाली हैं। टोटल पद यहाँ पे पैंतालीस हज़ार आठ सौ बावन पद है, जो कि बहुत ही ज़्यादा पद है। तो <clears throat> इसके लिए आप तैयार रहें, जनवरी में इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। अब खाली पड़े पदों पर अध्ययन किया जा रहा है, ठीक है। तो सिलसिलेवार ढंग से देखा जा रहा है कि कहाँ पे कितना पद खाली है, किस जिला में कितना पद खाली है और आपका Pradhan shikshak का कितना पद है और pradhanadhyapak का कितना पद है, ये सब सभी चीज़ें और क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, ये सभी चीज़ें आपको एक नोटिफिकेशन के माध्यम से जनवरी में ये आपके आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो ऐसे लोग जो शिक्षक बनना चाहते हैं बिहार में, उनके लिए बहुत ही अच्छा मौका है। यहाँ बीपीएससी के थ्रू यहाँ पे लिया जाएगा, एग्ज़ाम कराया जाएगा। तो आपको अभी से ही तैयार रहना पड़ेगा इस वैकेंसी के लिए, ताकि आपको जनवरी में आए तो आप उस समय इसकी तैयारी करने ना बैठ जाएं। अभी से यदि आप लगे हुए हैं तो इसकी तैयारी अच्छे से करें, ताकि जनवरी में आपका वैकेंसी आए तो उस समय आपको कुछ सोचना ना पड़े। वीडियो अच्छी लगती है, इन्फॉर्मेशन अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।